हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। जी हाँ दोस्तों, आपको भी UP board result 2023 का बेसब्री से इंतज़ार है, लेकिन इसी बीच क्या एक घटना घट रही है सभी के साथ, मैक्सिमम बच्चों के साथ, और वो इस झांसे में आ जा रहे हैं या उनके माता-पिता के जो भी है मामला, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसा ये मामला है कि यहाँ पे यूपी बोर्ड ने जारी किया है निर्देश कि यूपी बोर्ड के छात्रों को फ़ोन पर नंबर बढ़ाने का झांसा दिया जा रहा है एक तरफ से। क्या है पूरा मामला इस वीडियो में आगे हम जानेंगे और जानेंगे कि कब तक आएगा हमारा यूपी बोर्ड का रिजल्ट, कब तक आएगा, जो कि बहुत से लोग इंतज़ार कर रहे हैं। और यहाँ पे हम जानेंगे कि नंबर बढ़ाने के लिए क्या पैसे देना हमको ज़रूरी है कि नहीं। दसवीं और बारहवीं जो भी स्टूडेंट है इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आपके साथ ये भी घटना घट सकती है जो आपको आगे दिक्कत में डाल सकती है। तो इसलिए इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। तो देखिए, सबसे पहले हम रिजल्ट की बात कर लेते हैं। रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट, रिजल्ट आपको जो भी है, आपको मालूम है कि आपका 16 फरवरी से पर एग्ज़ाम हुआ था, 16 फरवरी से 4 मार्च तक एग्ज़ाम आया था, 4 मार्च तक, और 4 अप्रैल तक आपका कितना हो गया, 4 अप्रैल तक एक मंथ हो गया। एक मंथ के बीच में क्या होता है, आपकी कॉपियों की जांच करना रहता है, उसे वेबसाइट पे जो भी आपका नंबर पाए उसे अपलोड करना रहता है, उसके बाद प्रकाशित होता है आपका रिजल्ट। लेकिन अभी मालूम चला है कि आपकी कॉपी की जांच हो चुकी है। कॉपियों की जांच लगभग 40 दिन हो, मतलब कॉपियों की जांच लगभग हो चुकी है। 40 दिन के अंदर मतलब बोला गया था कि आपकी कॉपियों को जांच हो जाएगा 40 दिन के अंदर। यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि आपकी कॉपी जो भी चेकिंग थी वो कंप्लीट हो गई है। लेकिन इसी बीच, इसी बीच आपको मालूम भी होना चाहिए कि कब आपका रिजल्ट आएगा। मैं अभी तो कोई ऑफिशियल डेट तो नहीं है, अगर आप ऑफिशियल ऑफिशियल डेट जानना चाहते हैं तो U P M S P dot E D U dot in पे जा सकते हैं, यूपी बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट है, या फिर U P result dot N I C dot in पे भी जा सकते हैं, वहाँ पे आपको ऑफिशियल डेट मिल जाएगा। लेकिन आप कब तक वेट कर सकते हैं, बस दो चीज़। सबसे पहले तो 1 अप्रैल, अभी तक जो भी यूपी बोर्ड ने रिजल्ट जारी किया है लगभग अपने 2 मंथ के अंदर कंप्लीट किया है, तो मतलब 4 मई को आपको 2 मंथ कंप्लीट होगा। और आपको मालूम है कि 4 मार्च को आपका एग्ज़ाम ख़त्म हुआ था, तो चार अप्रैल, चार अप-, चार मार्च से, सॉरी, चार मार्च से आपका जो भी आपका एग्ज़ाम था समाप्त हुआ, तो 4 मार्च से 4 मई तक आपका 2 मंथ हो जाएगा। 2 मंथ यहाँ पे कंप्लीट होगा तो 2 मंथ के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो इसीलिए बहुत से आपको वीडियो मिल जाएंगे कि अप्रैल लास्ट तक, अप्रैल लास्ट तक हाँ सही है, लेकिन ये आप ध्यान रखिए 2 मंथ के अंदर आपका रिजल्ट आ जाता है। तो ये अप्रैल के लास्ट तक नहीं तो मई फर्स्ट वीक में भी मान लेते हैं, थोड़ा सा देरी हो सकता है छुट्टी वुट्टी के कारण, तो हम मई फर्स्ट वीक भी मांग सकते हैं। मई फर्स्ट वीक आप मान लीजिए और इसमें वेट कर लीजिए, आपका रिजल्ट 100% आ जाएगा। जैसे ही आएगा मैं आपको, आपको ये न्यूज़ दे दूंगा। तो इसलिए मेरे चैनल से जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए। और जानते हैं अब ये क्या मामला इस समय वायरल हो रहा है। यूपी बोर्ड ने खुद ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाएंगे तो वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। यूपी बोर्ड ने छात्रों को फ़ोन पर नंबर बढ़ाने का झांसा जो दिया जा रहा है, क्या ये, ये क्या मामला है इसका पूरा ये हम जानते हैं।
देखिए, सबसे पहले तो जो भी आप वो जो भी आप एग्ज़ाम देते हैं तो उसमें बहुत से बच्चे क्या करते हैं, कॉपियों के बीच में अपना नंबर डाल के चले जाते हैं, अपना मोबाइल नंबर डाल के चले जाते हैं, या फिर उनके पास अभी आप जैसे आप मेच्योर नहीं रहते हैं तो उनके पास मोबाइल नहीं रहता है, तो इस समय तो सबके पास मोबाइल हुआ, लेकिन उनके माता पिता के पास भी मोबाइल नंबर आ रहा है जो आप स्कूल में दिए रह रहे हैं उसके कारण, या फिर जो आप कई से बच्चे कॉपियों में नंबर लिख देते हैं उसके कारण भी उनके माता पिता के पास भी कॉल आ रहा है कि आप इतना पैसा दीजिए, आपका बच्चा फेल हो रहा है और आपको हम आपके बच्चे को पास करा देंगे, इतना पैसा दीजिए और आपका बच्चा फेल हो रहा है। यही सब या कहकर मतलब झांसे में ला रहे हैं। और कई से अभि अभिभावक अभिभावक जो हैं वो माता पिता हैं, इसके झांसे में आ जा रहे हैं और पैसा पेमेंट कर दे रहे हैं। लेकिन उन्हीं में से किसी ने भी इसको मतलब शिकायत दर्ज किया है, क्या कहा है। देखिए, यूपी बोर्ड ने क्या कहा है, यूपी बोर्ड की 10वीं और 12वीं की परीक्षा के उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन चल रहा है, मतलब कंप्लीट हो गया है। थोड़ा ये न्यूज़ थोड़ा सा पहले का है। साइबर ठग अब फ़ोन पर छात्रों को नंबर बढ़ाने का झांसा दे रहे हैं। यह यह साइबर ठग छात्रों के नंबर विभिन्न जरिए हासिल कर फ़ोन कर रहे हैं। देखिए, विभिन्न जरिए मतलब ये नहीं हुआ कि कहीं से भी, देखिए दो ही हो सकता है, या तो आप कॉपी में लिख कर आए हैं या आपके स्कूल जो भी रजिस्ट्रेशन किए हैं कहीं साइबर कैब से किए हैं, तो वहाँ से दो ही मतलब दो ही जगह से आपको नंबर मिल सकता है। ठीक, तो नंबर प्राप्त कर रहे हैं और छात्रों के अभिभावक अभिभावकों और जो भी आपके अभिभावक हैं उनसे धन की मांग करने के नंबर बढ़ाने की बात की जा रही है। बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ला ने इस मामले की जानकारी दी है। मतलब जो आपके बोर्ड सचिव हैं, आप देख सकते हैं, कोई ये ये मतलब फेक न्यूज़ नहीं है, रियल न्यूज़ है। आपके सचिव ने यहाँ पे जानकारी दी है कि पुलिस प्रशासन को पत्र के माध्यम से दी है। गत वर्षों में भी बोर्ड को ऐसी शिकायत मिली थी, पिछले वर्ष भी, तब इसके खिलाफ प्राथमिक दर मतलब प्राथमिकी दर्ज करा करा के कार्रवाई की थी। सचिव की ओर से जारी पत्र में छात्रों के हित में जारी करके सभी को सावधान रहने को कहा है। देखिए, मैं वो तो ऐसे सावधान कर रहे हैं, मैं आप अपने वीडियो के जरिए आप सभी को सावधान कर रहा हूँ कि आप इसके झांसे में न आइए और पैसे बिल्कुल मत दीजिए। आपको जितना नंबर मिलना रहेगा मिलेगा, आप फेल नहीं होंगे, जो भी आप लिखे होंगे उसी के हिसाब से आपको नंबर मिलेगा। देखिए, अभिभावकों को फ़ोन कर बताया जा रहा है कि इस बार सख्ती होने के कारण वजह से आपके बेटे का नंबर कम है या वो फेल हो रहा है, पैसे मांगकर उसे पास कराने की कही जा रही है। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है यहाँ पे, इस बार जानते हैं कि नकल बहुत ही कम हुआ है, बहुत ही कम हुआ है इस सरकार में, नकल बहुत कम हुआ है, इसीलिए इसी का वो फ़ायदा उठा रहे हैं कि आपका बच्चा फेल हो रहा है, क्योंकि इस बार सख्ती थी कि नकल नहीं हुआ है, आपका बच्चा फेल हो रहा है, पढ़ने में कमज़ोर था, आपके अभिभावक जो भी हैं माता पिता उनको लग जाता है, जिसके वजह से वो पैसा दे देते हैं पास करने के लिए। कोई कोई भी अभिभावक नहीं चाहेगा कि आपके बेटे का मतलब साल ही दो साल बर्बाद हो, तो इसलिए वो पैसे दे दे रहे हैं। लेकिन ऐसा मत कीजिए, अब मैं आपको सतर्क कर रहा हूँ। लेकिन उन्होंने बताया कि आप शिकायत भी दर्ज करते हैं इसको।
ये भी हो सकता है। देखिए इसके, इसमें ये दिया है कि फ़ोन के माध्यम से छात्रों और उनके अभिभावकों से खाता संख्या पूछी जा रही है, ओटीपी मांगी जा रही है, एक खाता नंबर बताकर उसमें ट्रांसफ़र, रुपए ट्रांसफ़र करने की बात कही जा रही है। बोर्ड सचिव ने कहा कि नंबर बढ़ाने को लेकर कोई फ़ोन उनके पास आए तो वो पहले तो इसे संज्ञान में ही ना लें, दूसरा तत्काल अपने ज़िले डीआईओएस कार्यालय में इसे सूचना दें। ठीक, इसका शिकायत दर्ज करना है अगर आपके पास कॉल आता है और इसको आपको संज्ञान में नहीं लेता, मतलब आपको सीरियसली नहीं लेना है इसे। देखिए यहाँ पे डीआईओएस छात्रों, छात्रों को करें जागरूक। ठीक, डीआईओएस जो आपके शिक्षा जो ज़िले पे विभाग बना है उस वो छात्रों को करें जागरूक। उसके बाद यहाँ पे क्या एक एक और यहाँ पे लिखा है, इसको पढ़ लेते हैं। सचिव ने गूगल मीट के माध्यम से प्रदेश के सभी डीआईओएस से कहा है। गूगल मीट आप जानते हैं, वीडियो कॉलिंग से बात करके, ग्रुप कॉलिंग मतलब बात करके, या वहाँ पे मीटिंग जो रखी जाती है उसके माध्यम से डीआईओएस से कहा है कि आपके जो भी साइबर ठगों के जाल में छात्र एवं अभिभावक ना फंसे पाएँ, इसके लिए वह उन्हें जागरूक करें। इसके लिए वह तहसील एवं ग्राम स्तर पर प्रचार करें और अधिकारियों से कहा कि वो अपने कार्यालय में एक सेल बनाएं, मतलब एक कमेटी बनाएँ जहां पर छात्र इस, इस बात की शिकायत दर्ज करा सकें। सेल मतलब ऑफिस बनाएं और वहां पे छात्र आप जाकर अपना शिकायत कर सकते हैं। देखिए शिकायत तो आप कर सकते हैं जो भी फ़ोन आता है, लेकिन दूसरी बात आप ये पैसा मत दीजिए, हमारे तरफ से यही आप सावधान रहिए और जो भी कॉल आता है इसकी शिकायत दर्ज करें। और आपका जो भी रिजल्ट है, आपको रिजल्ट मैंने बता दिया कि अप्रैल लास्ट में या फिर अप्रैल के बाद मई फर्स्ट वीक में आ सकता है। इसका इंतज़ार करें क्योंकि यूपी बोर्ड दो मंथ के अंदर आपका रिजल्ट दे देता है और चालीस दिन के अंदर कॉपियाँ जाँच हो चुकी हैं, ये बात यहाँ पे यूपी बोर्ड ने कहा है। तो फिलहाल तो इस वीडियो में ऐसा ही। अगर आपको कोई भी न्यूज़ चाहिए तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए। तो फिलहाल तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।